प्रांतर है प्रेडमी नोट नाइन से प्रियाइब देखने को मिला तो यहां पर इनके लिए बहुत ज़लती आने बाला है वो सब कुछ इंफॉर्मेशन देने वाला हूं आज की इस वीडियो में वीडियो का फिता इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो को सुड़ू से एन तक वोच करते रहेगा चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और वीडियो लाइक नहीं के तो लाइक कर दीजेगा 200 लाइक तो आई होप आप इससे कंप्लीट कर देंगे तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं बात कर है क्योंकि इसका बिन नंबर लिष्ट बगरा हो चुका है तो फाइनली वह अपडेट रॉल आउट होना भी स्टार्ट हो चुका है ग्लोबल के अंदर 13.0.2.0 स्टेबल अपडेट 2.6 जबीकस का साइज है यह ग्लोबली स्टेबल अपडेट रॉल आउट होना स्टार्ट को मिल सकता है जिया तो यहां पर बहुत ज़्दी इसको अपडेट देखने हो मिल सकता है क्योंकि ग्लोबल स्टेबल अपडेट इसके लिए रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है रेड्मी नोट 9 प्रो डिवाइज के लिए अब मैं बात करूं यहां पर रेड्मी नोट नोट 9 प्रो मैक्स जो की मोश्ट डिवाइज है इसका काफी लोग वेट कर रहे हैं तो इसकी भी मैं बता दो टेस्टिंग वगरा चल रही है इंडिया के लिए डिरेक्ली क्योंकि यहां पर बता है यह बाहर मैक्स के लांच ही नहीं हुआ है इंडिया के लिए अपडेट म और टेस्टिंग कप्लीट होने के बाद आपको इंडिया में डिरेक्ली अपडेट ओल आउट कर दिया जाएगा यह रेडिमी नोट 9 प्रो में भी अपडेट के साथ यह प्डेट देखने को मिलेगा तो यह काफी अची बात है वैसे यह बताया ज़रा है इस पोस्ट के और quarter 3 का जो थीसरा मन्त है वो सितंबर है तो सितंबर end of the सितंबर तो मिली जाना है वैसे बताया ज़रा है कि सितंबर के first week के अंदरी rollout होना start हो जाएगा हो सकता है में भी पहले भी हो जाए और बात करें हैं पोको M2 Pro के लिए भी हैं पर टेस्टिंग आपको पता चली रही ह 30.0.0.7 IN का साइन है इंडिया स्टेबल अपडेट इसकी भी टेस्टिंग चल रही है बाकि एक बारी 9 सेरीज में किसी भी डिवाइज को मिल जाता है उसके बाद धिरे करें करके 15 से 20 दिन में इन तीनों ही डिवाइजों को देखने को मिल जाएगा तीनों ही चारों डिवा अब बस इंडिया की बारी है और यहां पर आपको देखते हैं सामी मियो आई के तरफ से यह चीज़ कंफर्म की गी है कि एंड ऑफ दा अगस्ती अपडेट ओल आउट होना स्टार्ट हो सकता है रेड्मी नोट 9 सेरीज के लिए और पोको M2 Pro दोने मतला एक ही डिवाइज आ अगस्त हो सकता है या सितंबर के सुरुवाती जो वीग होता है उसके अंदर यह अपडेट ओल आउट होना स्टार्ट हो सकता है अमें बात कर लेता है पर रेड्मी नोट 10S के लिए इंडिया के अंदर अपडेट देखने हो मिल सकता है मुझे लग रहा है अगस्त में आप बता दी थी तो यह अपडेट उसक्त पाइलर टेस्टर के रिलीज हुआ था ग्लोबल के अंदर अब यह करंटली टाइम पार्ट होना स्टार्ट हो चुका है काफी सारे डिवाइजों को धिरे-दिरे करके यह दिया जा रहा है तो यहां पे इंडिया में भी अपडेट रै यहां पर अपने रैडमी 910 प्रो डिवाइज की तो यहां पर इसके लिए जो अपडेट की इंफ्रमेशन तो नहीं है अपडेट का मिलेगा लेकिन यहां पर बताया जा रहा हो जो नेक्स्ट अपडेट है ना उसके अंदर ओफिसली आपको कंट्रोल सेंटर देखने को मिल अपडेट के अंदर जो साइड बार वाला उप्सन है ना वहां पर फ्लोटिंग विंडो के अंदर शिफ्ट हो जागा यहां से इसको रिमूव बगरा कर दिया जाएगा तो यहां पर मैं एक यूब बोल रहा हूं क्योंकि यहां पर यू के अंदर मतलब यूरोप के अंदर और साइड बगारा बगारा चेंज होएंगा और भी कुछ छोटे मोटे चेंज होएंगे वह आपको हम बता दूंगा तो यहां पर इसके लिए एक छोटी सी गुद नूज है बाकी हो सकता है क्या आपना हिंडिया में दे भी ना बाकी अभी देखा जा रहा है यही अभी ल लोल संटर दे दिया जाएगा आज की पसंद आई पसंद आई तो लाइक संस्क्राइब जुरूर किजिए मिलते नेक्टरन टैक के रहा है जैहन वंदे मात्रम